एक सिर्यल खिलर अलग-अलग फैमिली की मदर के साथ अफिर करकर उन्हें टार्गेट करता है एसे एक फैमिली को उसने टार्गेट किया पर हमारे में केरेक्टर को उस पर शक चला जाता है अब आगे क्या होगा यह हम आज के हमारे मूवी देश्टेफ फादर 2009 की एक thriller Hollywood movie में देखेंगे अगर आपको वीडियो अच्छ लगता है तो प्लीज इससे like और comment जरूर कर दीजेगा अब बीना किसी तरीके explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हम हमारा main character डेविड को देख सकते है सुबह उने पर लोग जिस तरीके से सब normal सी चीजे करते है यही सब डेविड नहीं की पर आज बाहर जाने के लिए रेडी हो रहा था घर में एक family के साथ उसके हम photos देखते हैं पर जब वो घर से निकला तब हम घर में सब के dead bodies देखते हैं डेविड एक serial killer है इस family की mother के साथ उसने शादी की थी और अब बहुत दिनों बाद उन्हें मार कर वो चला किया पुलिस investigation की जाती है पुलिस से हमें पता चलता है कि डेविड ने बहुत बार किया हुआ है उनके पास डेविड की कोई भी identity नहीं डेविड की चो photos थी वो भी अपने साथ लेकर गया वो हमेशा cash payment करता है तो इसकी identity पाने का उनके पास कोई भी way नहीं था अब कुछ दिन बीच जाते है और सुपर शॉप में डेविड सुजैन से मिलता है सुजैन का बेटा Sean कुछ लेने की जित कर रहा था पर डेविड है देखकर कहता है कि तुम्हें अपनी मदर के सुननी चाहिए अगर तुम लाइफ में लड़कियों की सुनोगे तो लाइफ में तुम्हारा बहुत benefit होगा डेविड के बाद सुजैन को बहुत ही अच्छी लगी वो डेविड की रिंग देखकर उसे कहती है तुम्हारी वाइफ बहुत ही लगी होगी ये रिंग सिर्फ डेविड सिंपधी पाने के लिए यूज़ करता था उसने का मेरी वाइफ का अभी अभी एक साल पहले एक्सिडन्ट हो गया मै उसी कियाद में रिंग पहनता हूँ सुदेन को उसके लिए बहुत ही बुरा लगता है इसके बाद पारकिंग लॉट में सुदेन ने डेविड को पीज़ा के लिए पूछ लिया इसके बाद six months गुजर गये थे और six months में डेविड और सुजैन एक दूसरे के करीब आ गए अब इन्होंने शादी करने का भी decide कर लिया था सुजैन के दो छोटे बच्चे और एक बड़ा बेटा माइकल है माइकल अपने स्कूल में बहुत ही जादा trouble create करता था तो इस वज़े से उसे military school में भेज़ दिया था अब वो अपनी holidays के लिए वापस आया माइकल की बच्चपन की girlfriend थी जिसका नाम था केली यह उसे देखकर बहुत ही खुश थी माइकल ने उसे बुचा कि डेविड कैसा है वो अब तक डेविड से मिला नहीं था केली ने कहा कि वो ठीक टा किया माइकल के backyard में आने के बाद उसके लिए एक बड़ी सी party उसकी मदर ने रखी हुई थी वो अपनी मदर से थोड़ा सा नाराज है क्योंकि मदर बहुत ही जल्दी move on करके माइकल डेविड से भी मिलता है पर जादा उससे कुछ भी बात नहीं करता सुजैन अपनी शादी को लेकर बहुत कुछ थी वो अपने फ्रेंड से बुछती है क्या मैं जल्बाजी तो नहीं कर रही फ्रेंड से गा तुमें एक दुसरे से बहुत प्यार करते हो इसमें कोई भी जल्बाजी नहीं सुजैन की फ्रेंड जैकी रियल स्टेट में काम करती थी डेविड के पास आजकल जॉब नहीं तो ये जॉब उसे उदेर देती है पार्टी में डेविड ने माइकल से कहा कि मेरे साथ बेस्मेंट में चलो मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहता हू डेविड ने दो कपर्स को बन करकर रखा था माइकल से कहता है कि मैं कारपेंटर बनना चाहता हू इसी वज़े से चीज़े करता हू उसने फिर सब्जेक चेंज करकर कह कि फैमिली मेरे लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है मैं नहीं चाहता कि हम कभी भी एक दूसरे से दूर जाए वो माइकल के साथ अच्छी रिलेशन्शिप चाहता है उसने माइकल से कहा कि तुम भी फैमिली के लिए ज़रा एफर्स लेना और मैं तुम्हें मिलिटरी स्कूल फिर से नहीं बेजूंगा रात में सुजान माइकल से मिलने के लिए उसे कहती है कि डेविड सस्कूल में बहुत ही अच्छा है माइकल कहता है कि वरी मत करो मैं कुछ भी गडबड नहीं करूंगा ये सब वो अपनी मदर पर गुसा होकर ही कह रहा था डेविड ने सुजान को समझाया कि मैं उसे और एक चांस देना चाहिए अगली दिन डेविड फिर माइकल की स्कूल में जाता है माइकल ने पहले वहाँ पर जगड़े किये थे इस वज़े सो बैंड था पर डेविड ने उसके टीचर से बात करकर उसे फिर से उसमें एडमिशन दे दिया माइकल गोई बात बहुत ही अच्छी लगी केली भी इसके लिए एक्साइटर थी कि माइकल उसके साथ रहेगा एक दिन डिनर से पहले शॉन वीडियो गेम्स खेल रहा था उसके मदर ने कहा कि आवाज जरा कम करो पर शॉन माना नहीं विससे में डेविड उसके पाज आता है उसका गला दबा कर उसने उससे रिमोट छीन लिया उसे वोईस कम रखने के उसने वार्निंग दी माइकल और के लिए स्विमिंग पूल में एक साथ है एक दूसरे को किस कर रहे थे इस सब डेविड ने देखा और सुजन से बात करता है कहता है कि इस सब इनका करना ठीक है ये एज इन सब के लिए सही नहीं होती है सुजन ने कहा कि तुम्हें भी जरा मौडन बनना चाहिए इस तरीके से तुम नहीं सोच सकते है टीनर करते हैं बातों बातों में माइकल को बता चला कि डेविड के फैमिली का एकसिडन्ट हो गया था इसी वज़े से इसके लिए फैमिली बहुत इंपोर्टन्ट है सुजन कहे थी कि हमारा फैमिली एकस्पिरियंस अच्छा नहीं था वो माइकल के फादर के बार में बात कर रही थी पर माइकल कहता है सिर्फ फादर की इसमें गलती नहीं थी यहीं बात करते करते माइकल के फादर यहाँ पर आ गए वो वीकेंड के लिए सब बच्चों को लेकर जा रहे थे माइकल के अपनी फादर से नहीं बनती तो बाहर भी नहीं जाता सुबह सुजैन से मिलने के लिए उसकी नेबर आई हुई थी नेबर ने कहा कि मैंने डेविड जैसे आदमी की फोटो ये टीवी पर देखी आज काम पर जाते वक्त डेविड इस नेबर को देख कर जाता है डेविड ने माइकल को आज लंज के लिए बुला है उसे कहता है तुम्हारी मदर से में शादी करने वाला हूँ तो क्या तुम मेरे बेस्ट मैन बनोगे तुम्हारे मदर को बहुत अच्छा लगेगा माइकल भी इसके लिए मान जाता है डेविड ने कहा कि मेरी बेटी अगर जिन्दा होती तो आज 11 साल की हो जाती अपने बेटी का नाम उसने लिसा बता है पर प्रिवेसली माइकल को उसने मिशेल बोला था माइकल कोई बात अजिब लगी पर डेविड कहता है उसका नाम लिसा मिशेल था एक दिन नेवर के डोर पर नौक आई वो देखने के लिए गई तो बहाँ पर कोई भी नहीं था गर में आने के बात उसकी बिली चिलाने लग गई थी उससे देखने के लिए गई तो उसके पीछे माइकल था माइकल उसे बेस्मेंट के स्टेज से नीचे गिरा कर मार डालता है एक दिन माइकल और केली रूम में थे यह दोनों इंटिमेट होने वाले थे तब ही डेविड बाहर से देख रहा था केली को इस बात से बहुत ही अनकमफ़टेबल लगा और वो घर पर चली जाती है माइकल डेविड से बुछता है कि तुम यहाँ पर कर क्या रहे थे डेविड ने कहा कि मैं अभी अभी घर पर आया और मेरी रूम में जा रहा था डेविड और सुजान माइकल से गयते है तुम्हें केली की इतनी जादा पास नहीं जाना चाहिए लोग उसके बारे में गलत समझेंगे माइकल डेविड से गयता है तुम्हें भी मेरी मदर के साथ नहीं रहना चाहिए था इनकी आगे बात हो पाती तो यह माइकल के फादर बहुत ही घुसा होकर घर में आये वो डेविड को धमकाते हैं कभी भी मेरे बेटे को हाथ मत लगाना डेविड ने शॉन को प्रिवेसली हट किया था इस वज़े से माइकल के फादर बहुत ही जादा गुसा थे पर माइकल उन्हें रोक लेता है बाहरा आने के बाद माइकल के फादर ने उसे पूछा तुम उसे बात क्यों नहीं करें मैं तुम्हारे साथ भी टाइम स्पेंट करना चाहता हूँ माइकल भी इसके लिए हा कहता है सुजन को पता ही नहीं था कि डेविड ने शौन को हाथ लगाया यह दोनों फिर शौन के पाज आते है और डेविड उसे सौरी कहता है उसने कहा मैं इस फैमिले में नया हूँ तुम्हें कुछ मिस्टेक्स करूँगा पर आपको मुझे माफ करना पड़ेगा सुजन डेविड को वार्निंग दे देती है कि कभी भी किसी को भी हाथ मत लगाना यह उसे सही नहीं लगता जैसे कहा मैं पता है कि आज कल डेविड सुजन की एक फ्रेंड जिसका नामे जैकी उसके साथ रियल इस्टेट के आफिस में काम कर रहा था जैके ने उसे का तुम्हें सैलरी देने के लिए हमें तुम्हारी आइडेंटिफिकेशन लगेगी इस सब कुछ तुम सब्मीट कर देना डेविड एचीज कभी भी नहीं कर सकता क्योंकि पुलिस को उसके बारे में पता चल जाएगा वो डिनर के वक्स सुजैन से बात करता है कि वो जॉब में नहीं करना जाता वो इसके लिए कोई भी रीजन नहीं दे रहा था सुजैन उसे बार-बार पूछ रही थी पर डेविड फिर गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है एक दिन सुजैन ज़रा बाहर गई थी तो माइकल के फादर उससे मिलने के लिए घर पर आए उस राज जो भी हुआ था इसलिए उन्होंने डेविड से माफी मांगी फादर डेविड से गयत है मैंने तुमारे बारे में इन्फॉर्मेशन निकल वाई तुम जी स्कूल में जाते थे वहाँ पर तुमारे नाम का कोई भी नहीं था ये सब सुनने के बाद डेविड डारेक्ली उन पर हमला कर देता है उन्हें मार कर डेविड ने उसे बेस्मेंट में छिपा दिया सुजैन ने डेविड को कॉल लगया उसे बात बहुत यजीब लगती है सुजैन से उसने पुछा तुम उसके बारे में जानती क्या हो सुजैन कहती कि मैं आज कल बहुत खुश हो वो डेविड पर डाउट कर करे सारी चीज़े खोना नहीं चाहती उसने फ्रेंड से का मेरी खुशी में ही तुम सब लोग खुश रहो जैकी अब तक इस बात को जाने देने के लिए रेडिय नहीं थी वो और भी इन्वेस्टिकेशन करने का डिसाइड करती है आज माइकल और सुजैन को लगता है कि माइकल के फादर आये ही नहीं सुजैन ने आकर माइकल से बात कि कहा कि तुम्हारे फादर हमेशा ऐसे ही करते है पर डेविड ऐसा नहीं है वो इस फैमिली को फिर से एक दिखना चाहता है तुम्हें भी इसके लिए एफर्स करने चाहिए माइकल कहता है कि मैं समझ सकता हू डेविड ने माइकल के फादर के फोन से उसे मैसेज कर दिया था कि उबीजी है और आज आ नहीं सकते है थोड़े दिनों में पुलीस को पता चल गया कि नेवर की डेथ हो गई है उन्हें लगा था कि स्टेर से नीचे गिर कर उनकी डेथ हो गई इसके बारे में डेविड जब किसे से बात कर रहा था तो माइकल ने सुन लिया माइकल रियलाइस करता है कि डेविड को सिर्फ पता चला कि उसकी नेवर की डेथ हुई है पर ये नहीं पता चला था इस स्टेर से नीचे गिर कर हुई ये बात उसे कैसे पता थी वो उस पर शक करने लगता है इस सारी बात उसने केली से कही वो केली से ये भी कहता है उसने अपनी डॉर्टर का नाम चेंज किया है पहले उसने कुछ और बता है था और बाद में कुछ और बता है केली कहती कि तुम बहुत ज़्यादा सोच रहे हो वो चाहती थी कि माइकल कोई भी ट्रबल क्रियेट ना गरे ताकि वो उसके पास से रह सके डिविड आगर कहता है कि थोड़े टाइम के लिए में ज़रा बहार जा रहा हो डिविड के जाने के बाद माइकल डारेकल उसके रूम में आ गया केली उसे मना कर रहे ही थी पर माइकल को डिविड के बारे में और भी इन्फोर्मेशन चाहिए थी थोड़ी दर में अचानक से डिविड फिर से वापस आ जाता है केली और माइकल घर में छुप गया हम दोनों में दूरी आ रही है अगर ऐसा ही चलता रहा तो मैं तुम्हें फिर से मिलिटर स्कूल में भेज दूँगा माइकल फिर से डेविड पर शक करने लग गया वो राद में लापटॉप पर पुलीस की वेबसाइट चेक करता है उसमें उसने डेविड की स्केच देखिए सर्च हिस्ट्री में अल्डेडी डेविड ने इस साइट को चेक करकर अगा था तो ये भी बात बहुत ही सस्पिजियस थी अगली दिन डेविड का स्केच माइकल ने केली को दिखाया केली गहती के स्केच किसी से भी मिल सकता है तुम्हें इतना जादा इस पर सोचना नहीं चाहिए आजकल माइकल का केली पर जादा ध्यान नहीं था ए बात केली को अच्छी नहीं लगती और गुसे में वहाँ से ओचा रही थी डेविड ये देखकर केली से गहता है शायद तो कॉल लगाता है बेस्मेंट में उसके फादर का मोबाईल बजने लग गया डेविड डर जाता है इसको जल्दी से कट नहीं कर पाता माइकल ने अपने रूम से बेस्मेंट से आवाजारी ये नोटिस किया वो नीचे बोचता है तो डेविड हॉल में था उसे लगा कि श साथ है तो डेविड की फोटो निकालता है रात में सुजन कुछ घंडों के लिए जरा बाहर के माइकल जब शावर ले रहा था तो डेविड ने उसके मोबाईल से उसकी इमेज डिलीट कर दिये माइकल ने डेविड को उसके रूम से बाहर आते हुए देख लिया था ये बारे में हमें और भी इन्वार्मेशन देगा ये इमेल डेविड ने डिलीट कर दिया जैक्यो को अपने घर के बाहर को आवाज आई स्विंग पूल में उसके एक चदरी पड़ी हुए थी उससे निकाल रही थी तब ही डेविड पीछे से आता है पानी में डुबा कर उसन नज़र रखना उपर अगर कोई लाइट विगरा स्टार्ट हुआ तो मुझे बता देना पर बाहर निकलाओंगा बेस्मेंट में उसने डेविड का लॉक किया हुआ कबर्ट चेक किया उसमें उसे अपने फादर की बैग मिली फादर का फोन भी पड़ा हुआ था डेविड उसके फादर की बॉड़ी उसमें थी वो बहुत ही ज़ादा डर गया तभी केली बेस्मेंट के उपर से उसे आवाज लगा रही थी डेविड है नोटिस करता है और केली को मार कर बेहोश कर देता है माइकल ने बाहर निकलने की कोशिश की पर डेविड ने सारे डोर्स को सी बढ़ बढ़ होके तुमारा बेटा मुझे पर शक करने लग गया अब मुझे तुम सब को मारना पड़ेगा वो सुजैन की पीछे उसे मारने के लिए भागा माइकल बहुत ट्राय करता है और फाइनल यो बेस्मेंट से बाहर निकला सुजैन भाग कर बातरूमें चीप लेता है दर्वाजा तोड़ते हुए उसका सीशा नीचे गिर गया था सुजैन उठाकर डारेक्ली डेविड की नेक में डाल देती है वही पर बाट टब में नीचे गिर गया वो नीचे आती है और सब एक दुसरे को गले लगाते है तभी डेविड फिर से उनके पास आ गय एटिक की वूड को मोल लगा हुआ था सुजैन और केली इससे नीचे गिर जाते है डेविड नीचे जाकर उसे मार देता तो भी माइकल फिर से उपर उटकर उसे जोर से बाहर पटकता है वो देखता है कि क्या डेविड नीचे गिरा हुआ है पर डेविड नीचे नहीं था वो माइकल को पकड़ लेता है और अपने खुद के साथ माइकल को भी उसने नीचे किरा दिया यह दोनों बहुत ही इंजोर्ट हो गए थे यहाँ पर पुलिस आये और माइकल को हम डारेकली हस्पिटल में देखते है वो बुचता है कि मैं कहा हूँ सुजैन ने कहा कि एक मन से तुम कोमा में थे वो उसने बुचा कि डेविड का क्या हुआ सुजैन कहती ही कि पुलिस के आने से पहले वो बहाँ से भाग गया था अब इसके बाद एक नए हुलिये में हम डेविड को फिर से सूपर शॉप में देखते है जिस तरीके से हो सुजयान से मिला था उसी तरीके से किसी और लड़की से हो मिल रहा है इतना सब कुछ करने के बाद भी हो भाग गया था यही पर यह मूवी एंड हो जाती है यह मूवी इसी टाइब के एक सिरेल किलर से इंस्पार थी जिसका नाम था जॉनलिस्ट जॉनलिस्ट ने भी बहुत सारे लोगों को मारने के बाद एक स्टेबल लाइफ वो जी रहा था पर बाद में पुलिस ने उसे पकड़ लिया इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको एक्स्पेशन अच्छा लगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा बहुत सारी मुविस लेकर आते रहे तो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दरने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमोगे साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया